हेलो एवरीवन, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं दोस्तों मावे की बर्फ़ी, जो कि खाने में बेहद ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। और ये मावा मैंने घर पर बनाया है और ये मैंने दूध से बनाया है, फुल क्रीम दूध से। और इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हो कि मावा कैसे बनाते हैं, वो मैंने इस पर डाल रखी है मेरे चैनल पर इसकी रेसिपी। तो आइए मावे की बर्फ़ी बनाना शुरू करते हैं। मावे की बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने एक कटोरी मावा ले लिया है और ये घर पर बना हुआ मावा है। देखिए ये गरम थी कढ़ाई इसलिए ये पिघल गया। और ये मैं इसमें एक कटोरी Bura डाल दूंगी। मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हो और आप इसमें Sugar पाउडर भी डाल सकते हो, Bura भी डाल सकते हो, चाशनी भी डाल सकते हो, पर मैंने इसमें Bura डाला है। देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम मिक्स करने के बाद इसका एक पार्ट एक कटोरी में निकाल लेंगे। देखिए चार पांच चम्मच मैं इसमें से एक पार्ट निकाल लूँगी और दूसरे पार्ट में मैं फूड कलर ऐड करूँगी, बढ़िया कंपनी का, आधी छोटी चम्मच, और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इस तरीके से हमें इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है जिससे हमारी मिठाई कलरफुल बनकर तैयार हो। इस तरीके से मैंने रेड कलर को मिक्स कर लिया। देखिए कितना अच्छा डो बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसको भी एक कटोरी में निकाल लेंगे दूसरी में, और उसके बाद मैं मिठाई का डिब्बा लूँगी और उसमें मैं बटर पेपर लगा दूँगी, जो कि बटर पेपर मैंने घर पर ही बनाया है। और इसमें मैं बैटर डालूँगी जो मैंने बनाकर तैयार किया था। पहले मैं इसमें वाइट पार्ट डालूँगी। सबसे पहले वाइट पार्ट डालने के बाद मैं इसको चम्मच की सहायता से अच्छे से फैला दूंगी, एकदम फ्लैट कर दूंगी डिब्बे में इस तरीके से। उसके बाद हम इसमें जो मैंने रेड कलर का डो बनाकर तैयार किया था उसको डाल दूंगी। ये थोड़ा गीला है पर हम जमाएंगे, उसके बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। देखिए ये भी मैं सारा इसमें डाल दूंगी। इस रेड कलर के डो को भी हम इसी तरीके से चम्मच की सहायता से फ्लैट कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमें बिल्कुल प्लेन कर देना है। और उसके बाद हम इसमें कुछ dry fruits डालेंगे, वो ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हो तो डालो, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। तो मैं इसमें बादाम डालूंगी इस तरीके से। इस तरीके से मैं बादाम इसमें सेट कर दूंगी अच्छे से।
देखिए, ये मैंने इसमें बादाम डाल दिए और चम्मच की सहायता से मैं इनको प्रेस कर दूंगी, दबा दूंगी, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाएं, इस पर चिपक जाएं। ये मैंने इनको अच्छे से सेट कर दिया है। अब मैं इसको फ्रिज में रख दूंगी तीन चार घंटे के लिए। ये मेरा ठंडा हो चुका है, एकदम जमकर तैयार है। अब मैं इसको इसमें उलट दूंगी और इस बटर पेपर को हम हटा देंगे। ये मैंने घर पर ही बटर पेपर बनाया था। इस पर जैसे हमने प्लेन पेपर लिया उस पर मैंने घी लगा दिया था, तो ये आसानी से हट जाएगा और मिठाई भी आसानी से निकल जाती है बटर पेपर लगाने के बाद। देखिए कितनी अच्छी सेट होकर तैयार हुई है। तो अब मैं इसको दूसरी प्लेट प्लेट में उलट लूँगी। ये मैंने प्लेट ली और इसमें मैंने इसको वापस पलट लिया। देखिए कितनी अच्छी मिठाई बनकर तैयार हुई है। अब हम इस मिठाई को पीसेज में कट कर लेंगे। एक चाकू लेंगे, उसकी सहायता से मैं इसको बड़े-बड़े पीसेज में अच्छे से कट कर लूँगी। मैंने बर्फ़ी के पीसेज को अच्छे से कट कर लिया है। अब हम इनको देख लेते हैं। इसी चाकू की सहायता से मैं इसको खिसका कर देखूँगी। देखिए कितनी अच्छी मिठाई के पीसेज कट कर तैयार हुए हैं। बहुत अच्छी मिठाई बनकर तैयार हुई है। अब हम मैं इसको चेक करके बता देती हूँ बर्फ़ी को। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है डबल लेयर में, और खाने में भी ये बेहद ही टेस्टी बनी है। देखिए, तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को like, share और comment करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू रेसिपी के साथ। Thank you.